हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है आपके अपने शो physics विथ सेंटम के साथ। <laughs> कितनी बार दोस्तों हमने ये देखा है कि हमको physics बहुत सिंपल लगती है, लेकिन जैसे ही दोस्तों हम इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन का साइन देखते हैं, हमको लगता है भाई ये क्या हो गया, मैथमेटिकल हो गया पूरा physics, और हम ये सोचने लगते हैं कि physics अब बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो चुकी है। तो दोस्तों ये लेक्चर सीरीज आपके लिए सिर्फ इसलिए है ताकि आप जब भी आपको calculus की जरूरत पड़े physics लगाने के लिए, आपको ऐसा लगे दोस्तों कि आप बड़े आराम से इस सिनारियो को सॉल्व कर सकते हैं। ऑलराइट, तो ये जो सीरीज है दोस्तों, इसमें मल्टीपल वीडियोस रहेंगे और मैं यहाँ पर कॉमन केसेस लेने की कोशिश करूंगा एक एक करके, और आप देखेगा कि आप जब इन सारे वीडियोस को ध्यान से पूर्वक सुन के और समझेंगे तो आपसे calculus physics में लगाना बहुत आसान हो जाएगा। ऑलराइट, तो चलिए दोस्तों, आज के लेक्चर में हम एक ऐसा केस के बारे में बात करेंगे जिसमें हम रॉड को डील कर रहे होते हैं। ऑलराइट, तो मैं यहां पर यह बताने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, जब भी रॉड जैसा सिनारियो आपको मिलेगा physics में, ये आपको सिमिलरली ही ट्रीट करना है। मैं यहां पर अपनी बात को और क्लैरिटी के साथ रखना चाहूंगा एक एग्जाम्पल लेके। तो दोस्तों यहां पर आप देखेंगे कि ये एक रॉड है। ऑलराइट, ये एक रॉड है, मान लीजिए टोटल लेंथ रॉड का L है और लैम्डा kg पर मीटर्स की जो डेंसिटी है। फाइन, अब आप सोचिए कि इस सिनारियो में आपसे क्या क्या पूछ सकता हूं। तो यहां पर अगर आप एक ग्रेड 11 के स्टूडेंट हैं और आपने मान लीजिए आरबीडी चैप्टर तक, रिजिड बॉडी डायनेमिक्स जो चैप्टर है वहां तक अगर आपने पढ़ाई की हुई है, तो डेफिनेटली आपको लगेगा कि इस रॉड का हो सकता है कि हमको सेंटर ऑफ मास निकालना पड़े, हो सकता है इस रॉड का हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना पड़े, राइट। अब मैं यहां पर आपको यह बताने की कोशिश कर रहा हूं कि बात सिर्फ वहीं खत्म नहीं होती है दोस्तों, बहुत सारी सिनारियोज होती हैं जिसमें जो है हम लोगों को रॉड से कई सारी चीजें निकालनी होती हैं। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए एक सिनारियो तो हमने डिस्कस कर लिया सेंटर ऑफ मास, उसके लिए हमें ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। ऑलराइट, मान लीजिए हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए हमको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, राइट। तो ये सब रेडीमेड फॉर्मूले हैं और हम जानेंगे कि इन रेडीमेड फॉर्मूलों को यूज करना कितना आसान है। अपार्ट फ्रॉम these दोस्तों, जब आप ग्रेविटेशन चैप्टर पढ़ेंगे उसमें आप पाएंगे कि हो सकता है कि आपको इसका ग्रेविटेशनल फील्ड निकालना पड़ जाए जिसका फॉर्मूला ये है, और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल जिसका फॉर्मूला ये है।
दूसरा, हो सकता है कि आपको इस रॉड की इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी पड़ जाए। जब आप ग्रेड 12th में जाएंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ेंगे, तो आपको ये बोला जा सकता है कि चार्ज जो है पूरे रॉड में स्प्रेड अक्रॉस है और आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, जिसका फॉर्मूला ये है दोस्तों। फाइन। और यहां पर सिनारियो कुछ ऐसी भी हो सकती है कि आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालने के लिए बोल दिया जाए और जिसका फॉर्मूला ये है। थोड़ा सा मैं इस स्क्रीन शेयर को एक्सपैंड कर दूंगा दोस्तों, मुझे लग रहा है कि कुछ कट हो रहा है यहाँ पे। अब आप मेरे ख्याल से पूरा अच्छे से देख पा रहे होंगे। तो ये जो 6 सिनारियो मैंने आपके सामने रखी हैं, ये पूरी की पूरी सिनारियो 6 की 6 जो चीजें हैं हमें निकालनी है, वो रॉड के लिए ही निकालनी है। अब मैं आपको ये बताने की अगेन ये कोशिश कर रहा हूं कि ये 6 की 6 चीजें जब आप निकालेंगे इस रॉड में, आपको बस एक बार ये सीखना है कि रॉड का सिनेरियो आप कैसे डील करेंगे विद Calculus. एक बार वो आपके समझ में आ गया दोस्तों, तो ये 6 की 6 सिनेरियो आपको बड़ी ऑब्वियस लगेंगी डील करने के लिए। ये 6 सिनेरियो 6 डिफरेंट सिनेरियो नहीं है दोस्तों। अगर मैं application of Calculus की बात करूं, application of Calculus की जब आप बात करेंगे तो ये 6 सिनेरियो एक दूसरे के साथ बहुत मेल खाती हैं। तो इसका अंदाजा आपको हो जाएगा जब हम इस सिनेरियो के बारे में डिटेल में अभी डिस्कशन करेंगे। ऑलराइट, तो सबसे पहले दोस्तों एक काम करते हैं, फटाफट देख लेते हैं कौन कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो कि कॉमन है जब भी हमारे पास रॉड जैसा सिनेरियो होता है। ऑलराइट, चलिए दोस्तों, तो कुछ कॉमन स्टेप्स होते हैं दोस्तों, ये आप ध्यान रखिएगा, एक एक करके मैं आपके सामने रखूंगा और इनको बस आप अपने दिमाग में रखिए और मैं जब सॉल्व करूंगा तो आपको ये रियलाइज होगा कि वाकई ये सारे स्टेप्स हम बार बार यूज कर रहे हैं। चलिए, सबसे पहला स्टेप दोस्तों होगा कि हम लोगों को एक एक्सिस डिफाइन करनी पड़ेगी जो कि अलोंग the rod जा रही है। मान लीजिए ये एक्सिस एक्स एक्सिस ही है और ये एक्सिस रही आपकी वाई। ऑलराइट, तो ये कॉमन स्टेप है और मैं कॉमन स्टेप बोल रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि ये स्टेप्स जो है जरूरी स्टेप्स है। ऑलराइट, कॉमन स्टेप मतलब मोस्ट ऑफ the time आपको यही करना रहेगा। चलिए नेक्स्ट कॉमन स्टेप दोस्तों, एक आपको एक स्मॉल एलिमेंट dx लेना पड़ेगा at a distance x away. Alright, तो क्योंकि मेरी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन x है और रॉड x axis पे स्प्रेड है, तो मैं dx का जो लोकेशन है x coordinate के साथ रिप्रेजेंट कर सकता हूं।
ऑलराइट, तो I hope आप मेरी बात समझ पा रहे होंगे। और ये हम क्यों करते हैं दोस्तों? ये हम इसलिए करते हैं ताकि dx के टर्म्स में हम dx का जो मास है या dx का जो चार्ज है वो निकाल सके। क्योंकि जब आप जैसे सेंटर ऑफ मास या मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में बात करेंगे तब आपको मास निकालना पड़ेगा, लेकिन जब आप फील्ड या पोटेंशियल निकालेंगे चार्ज की तो आपको चार्ज निकालना पड़ेगा इस dx element का। तो किसी तरह आपको dx के टर्म में इस लोकेशन में, मैं ये हाईलाइट कर देता हूं दोस्तों, ये रेड कलर से आप देख रहे हैं ये dx length है, तो इसके अंदर कितना मास है या कितना चार्ज है डिपेंडिंग ऑन the scenario आपको निकालना पड़ेगा। तो यहां पर एक चीज और बता देता हूं मैं, हो सकता है कि मास या चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मान लेते हैं मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ओके। तो अगर इस पूरे रॉड का मास m है और इस रॉड का लेंथ L है, तो जो dx का जो मास होगा दोस्तों वो हम कुछ इस तरह से निकाल सकते हैं, m by L हो जाएगा मास पर यूनिट लेंथ। इस चीज को जब आप dx से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको dx का मास मिल जाएगा, जिसको आप dm बोल सकते हैं। अगेन L length का मास m है, ऑलराइट, तो dx length का जो मास होगा वो कितना होगा, m by L into dx, तो वही मैंने लिखा है, तो ये आपका dm हो गया। ऑलराइट, इसी तरह अगर मान लीजिए instead of mass charge distributed है यूनिफॉर्मली, तो इस dx length का जो चार्ज है दोस्तों वो हो जाएगा q by L into dx, ये आपका स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्ज हो जाएगा। ऑलराइट, तो ये तो बात हो गई दोस्तों अगर मास जो है यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अगर मान लीजिए मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, कहने का यह मतलब है कि अगर आपको ये दिया जाए कि मास पर यूनिट लेंथ जो कि लैम्डा रिप्रेजेंट कर रहा है यहां पर, मान लेते हैं kg पर मीटर है, जो कि x minus x cube है हाइपोथेटिकली, तब आपको m by L करके मास पर यूनिट लेंथ निकालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो तो ऑलरेडी आपके पास गिवन है। M by L आप तब करते हैं जब मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, तो जो एवरेज मास डेंसिटी होगी m by L वही हर जगह होगी अगर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। लेकिन अगर मास पर यूनिट लेंथ हर लोकेशन में चेंज हो रहा है, मान लीजिए यहां पर 1 kg पर मीटर है, यहां पर मान लीजिए 5 kg पर मीटर है, यहां पे 10 kg पर मीटर है, तो आपको एक इक्वेशन निकालनी पड़ेगी कि किस तरह से मास x के साथ चेंज हो रहा है, sorry mass per unit length किस तरह से चेंज हो रहा है। तो ये आपका kg पर मीटर हो जाएगा।
आप डायमेंशन की चिंता मत करिए, यहां पर आप मान लीजिए 1 से मल्टीप्लाई हो रहा है और जो 1 का जो डायमेंशन है यहाँ पे that will take care of it. Okay, अब आप dm कुछ इस तरह से निकालेंगे, लैम्डा इंटू dx, तो ये रहा आपका lambda, that into dx is dm। उसी तरह से हो सकता है कि ये जो x minus x cube है ये रादर देन मास का डेंसिटी चार्ज का डेंसिटी दिया हो, तो आपको dq भी ऐसे ही निकालना है, लैम्डा इंटू dx, lambda यहाँ पे चार्ज पर यूनिट लेंथ है। ऑलराइट, तो I hope आप समझ पा रहे होंगे किस तरह से हम dx का मास निकाल पाएंगे। अब हम ये ऐसा कर क्यों रहे हैं? हम दोस्तों ये इसलिए कर रहे हैं ताकि हम dx को एक पॉइंट मास या एक पॉइंट चार्ज की तरह डील कर सकें, क्योंकि दोस्तों जो आपके पास फॉर्मूला है, मान लीजिए पोटेंशियल का जो फॉर्मूला है, मैं ग्रेविटेशन पोटेंशियल की बात कर रहा हूं दोस्तों, पोटेंशियल का जो फॉर्मूला है G minus of G M by R, ये फॉर्मूला एक पॉइंट मास के लिए वैलिड है, राइट। पूरी की पूरी रॉड का फॉर्मूला तो मेरे पास नहीं है, तो मुझे ये मान के चलना पड़ेगा कि एज if ये रॉड पॉइंट मासेस से बनी हुई है और मुझे क्योंकि ये फॉर्मूला यूज करना है तो मुझे एक छोटा सा मास लेना पड़ेगा जिसको मैं एक पॉइंट मास के जैसे डील कर सकूं। तो इसलिए दोस्तों हम ये सब करते हैं और जितने भी फॉर्मूले हैं physics में इनवेरिएबली आप देखेंगे कि वो पॉइंट मासेस या पॉइंट चार्ज के लिए डिफाइंड है, तो इसलिए ये एक कॉमन स्टेप हो जाता है। नेक्स्ट स्टेप दोस्तों, आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि कोई ऐसी चीज होगी जो लेंथ के साथ वेरी कर रही होगी, जैसे मास पर यूनिट लेंथ ही वेरी कर रहा है, ओके। तो अगर आप dx लेंगे तो इस dx में भी अगर आप ऐसे इस तरह से अगर आप क्रिटिकली एनालाइज करेंगे तो x coordinate इस एंड का और इस एंड का अलग अलग है। तो आर्ग्यूमेंट यहां पर यह है दोस्तों कि dx की विड्थ इतनी छोटी है, इतनी छोटी है कि मास पर यूनिट लेंथ इस dx length के अंदर हम यूनिफॉर्म मान लेते हैं, जो कि इसी लोकेशन पे at a distance of x है। ऑलराइट, तो हमारा पर्पस ही यही है कि अगर हम dx length ले लेते हैं तो हम जो वेरिएशन है dx के अंदर वो हम इग्नोर कर सकते हैं। ऑलराइट, चलिए तो एक और स्टेप है दोस्तों, और वो है कि जब आपको ये सब समझ में आ गया, आपने लिख लिया what is dm और dq, उसके बाद आप इक्वेशन dx, उस dx element का आप लिखेंगे और एक बार आपने इक्वेशन लिख दी उस dx element की तो आपके पास क्या आ गया। मान लीजिए कि आपने उस dx element का आपने पोटेंशियल निकाला, तो वो जो पोटेंशियल है उस dx element का ही है, राइट। तब यहां पर आपको दोस्तों इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा to find out total potential. Alright, तो अब हम दोस्तों कुछ एग्जांपल्स लेंगे यहाँ पर रॉड में क्या क्या निकाल सकते हैं हम लोग, और थोड़ा सा और डिटेल में जाएंगे। लेकिन I hope ये जो कॉमन स्टेप्स हैं ये आपको बिल्कुल समझ में आ गए होंगे। ये कॉमन स्टेप्स आपको हर जगह जब भी रॉड जैसा सिनेरियो आता है आपको ये सब करना ही पड़ेगा। ऑलराइट, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ऑलराइट, सो now अब हम यहां पर एक सिनेरियो ले लेते हैं। मान लेते हैं कि एक रॉड है हमारे पास जिसका mass per unit length x square kg per metre से चेंज हो रहा है। और दोस्तों मुझे निकालना है क्या, मुझे निकालना है इसका x coordinate of centre of mass. ये क्या है? तो इसके लिए सबसे पहले आप इसका फॉर्मूला लिखिए। X coordinate of centre of mass दोस्तों का फॉर्मूला है integral of x dm divided by integral of dm। Okay, तो ये तो एक फॉर्मूला है दोस्तों, इसकी वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी, राइट। तो हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर अलग अलग निकालते हैं। सबसे पहले हम न्यूमरेटर निकालेंगे, इंटीग्रल ऑफ x dm। अब यहां इस न्यूमरेटर में ना तो मुझे अपर लिमिट पता है ना लोअर लिमिट पता है, and at the top of it मुझे यहां पर इंटीग्रेशन के अंदर दो वेरिएबल दिख रहे हैं। तो जब भी हमारे पास सिंगल इंटीग्रल है हम ट्राई करते हैं कि इंटीग्रल के अंदर सिर्फ एक वेरिएबल रहे। तो इसीलिए दोस्तों हमने जस्ट इस स्लाइड के पहले डिस्कशन किया था कि dm को हम dx के टर्म में लिखते हैं। तो I hope आपको याद होगा dm is lambda into dx, जो इस केस में x square dx है। तो ये इंटीग्रल दोस्तों इस केस में हो जाएगा x into dm, जो कि x square dx हो गया। ऑलराइट, और यहां पे मुझे इस पूरी रॉड को ट्रेवर्स करना है, मुझे इस इंटीग्रल की वैल्यू पूरे रॉड के केस में निकालना है दोस्तों। तो अगर मुझे पूरी रॉड कवर करनी है तो x की वैल्यू कहां से कहां तक चेंज होगी? बिल्कुल सही दोस्तों, x जो है 0 to L इस तरह चेंज होगी, राइट। तो ये हो जाएगा 0 to L x cube dx। तो यहां पर दोस्तों आएगा x to power 4 divided by 4 0 to L, यह आएगा आपका L raise to power 4 by 4।
अब डिनोमिनेटर निकाल लेते हैं दोस्तों, इंटीग्रल ऑफ dm, dm तो आप निकाल ही चुके हैं जो कि x square dx है। इसको भी आपको 0 to L integrate करना है। हो सकता है कि आपका मास डायरेक्टली गिवन हो क्वेश्चन में, लेकिन right now mass is not given, तो आपको मास निकालना पड़ेगा, राइट। तो इंटीग्रल x square dx की वैल्यू हो जाएगी x cube by 3, 0 to L इसकी लिमिट है, तो ये आएगा L cube by 3। Alright, तो अब दोस्तों इसको न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में हम लोग सब्स्टिट्यूट करेंगे, फटाफट हमारे पास आंसर आ जाएगा दोस्तों। ये होगा L raise to power 4 by 4 divided by L cube by 3, जो कि 3L by 4 है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि अगर आप common step for a rod ध्यान में रखेंगे तो आपका आंसर बड़े आराम से निकल आता है। ओके, तो अब हम कुछ और सिनारियो देखते हैं। तो ये हो गया दोस्तों सेंटर ऑफ मास। अगर आपको मान लीजिए निकालना है, अगर आपको मान लीजिए निकालना है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? मोमेंट ऑफ इनर्शिया का जो फॉर्मूला होता है दोस्तों वो होगा integral of r square dm। और जब आप इस फॉर्मूला को लगाएंगे आपको पता होना चाहिए कि आप किस एक्सिस के अबाउट निकाल रहे हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो मान लीजिए मैं इस एक्सिस के अबाउट निकाल रहा हूं, an axis passing through the end of the rod and is perpendicular to the rod. ठीक है दोस्तों, तो यहां पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए अगेन मैं एक dx element लूंगा x distance पे एक्सिस से, तो मेरा जो r है दोस्तों वो x हो गया, तो यहां पर x square और dm की वैल्यू है x square dx। तो ये हो जाएगा integral of x raise to power 4 dx, और लिमिट मेरी दोस्तों होगी 0 to L again. तो जो आंसर आएगा वो L raise to power 5 divided by 5 आएगा। तो अब देखिए ये जो सिनारियो है और सेंटर ऑफ मास निकालने का जो सिनारियो है, इसमें काफी सारे स्टेप्स कॉमन है, सिर्फ फॉर्मूले का डिफरेंस है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले का डिफरेंस है। ओके, अब दोस्तों निकालते हैं हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और उसके बाद हम लोग निकालेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड। ऑलराइट, चलिए दोस्तों अब हम ग्रेविटेशन पोटेंशियल निकालेंगे। तो मान लीजिए आपके पास ये रॉड है, ये रॉड है आपके पास, ओके, और इस लोकेशन पे, किस लोकेशन पे भाई, इस एंड से मान लेते हैं कुछ दूरी पर, ए डिस्टेंस की दूरी पे, यहां पे मुझे ग्रेविटेशन पोटेंशियल निकालना है। ओके, तो इस रॉड का जो मास पर यूनिट लेंथ है मान लेते हैं एक्स स्क्वायर है। मोस्ट ऑफ the cases में आपका दोस्तों mass per unit length m by L ही लेना होगा, क्योंकि आप मान लेते हैं कि मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब मैं मानूंगा कि इधर एक एक्स एक्सिस है और ये रही आपकी वाई एक्सिस। ऑलराइट, इसके बाद आप एक छोटा सा एलिमेंट यहां पर लेंगे जिसकी विड्थ होगी dx और जिसका मास कितना होगा दोस्तों, मास होगा lambda into dx। Very good, is x square dx is the dm। Alright, अब इस dx को या बोलूं तो मैं इस dm को एक पॉइंट मास के जैसे ट्रीट कर सकता हूं। तो अगर ये पॉइंट मास है और मान लेते हैं कि हालांकि x usually हम x coordinate के लिए यूज करते हैं, बट यहां पर for the sake of simplicity let us say ये डिस्टेंस आपकी x है। ओके, तो x distance पे इस dm की वजह से क्या पोटेंशियल होगा दोस्तों? फॉर्मूला तो पोटेंशियल का GDM by R है, और हाँ माइनस साइन मत भूलिएगा, राइट। तो dV आपका हो गया माइनस ऑफ g, dm क्या हुआ x square dx divided by r क्या है दोस्तों, r आपकी x है। और यहां पे आप देखेंगे कि कितने आसानी से dv आ जा रहा है आपका minus of g x dx। अब जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे, दोस्तों, तो आपको यहां पर अपर लिमिट और लोअर लिमिट लगाना पड़ेगा। ऑलराइट, अब आप ध्यान से देखिए दोस्तों, x को मैं कहां से कहां तक चेंज करूं ताकि मेरा पूरा रॉड का सिनेरियो इधर कवर हो जाए। आप पाएंगे कि x a से लेकर a plus L तक चेंज होगा तो मेरा पूरा रॉड कवर हो जाएगा, राइट। तो लोअर लिमिट दोस्तों a है और upper limit a plus L है। तो इस चीज का आप ध्यान दीजिएगा। बाकी सारे स्टेप I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि कॉमन स्टेप्स हैं। तो x ds का इंटीग्रल 1/2 x square होता है, A to A plus L। ये आपका आ गया दोस्तों minus of g by 2 a plus L whole square minus a square. Okay, तो इसको आप फर्दर भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बट मैं यहीं पर इसको रोक देता हूं। ओके, तो इस तरह से दोस्तों आप ग्रेविटेशनल पोटेंशियल निकाल सकते हैं। अब हमने हमेशा आज के वीडियो में मास का केस ही कंसिडर किया है, चलिए अब थोड़ा सा चार्ज वाला केस भी कंसिडर कर लेते हैं। ऑलराइट, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर कर देता हूं। अब यहां पे दोस्तों rather than mass getting distributed, यहां पर दिया हुआ है lambda x square coulomb per metre से मेरा चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है। ओके, तो इस dx length का जो दोस्तों चार्ज है, जो dq है, वो क्या आएगा, लैम्डा इंटू dx आएगा, right. Lambda is x square, तो x square dx मेरा dq आ गया। अब जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फॉर्मूला है दोस्तों, वो एक पॉइंट चार्ज के लिए 1/4 pi epsilon naught q by r square होता है, याद है ना दोस्तों। तो अब यहां पर मेरा पॉइंट चार्ज मैं dx लेके चल रहा हूं, तो ये dx का जो dq है वो मेरा पॉइंट चार्ज है, और ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी वो सिर्फ dq की वजह से आएगी, इसलिए मैं इसको dE लिख रहा हूं। तो dE आएगा 1/4 pi epsilon naught dq by r। यहां पर क्या है दोस्तों, r यहां पर x है, तो dq by x square. ठीक है दोस्तों, अब आप देखेंगे एक चीज याद रखिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो यहां पर आप देखेंगे कि आप कहीं पर भी जाएं, किसी भी लोकेशन पे जाएं, इस रॉड में कोई भी चार्ज ले लें, इलेक्ट्रिक फील्ड या तो हमेशा इस डायरेक्शन में रहेगी या हमेशा इस डायरेक्शन में रहेगी। जब पूरा रॉड पॉजिटिव चार्ज है तो इस डायरेक्शन में, पूरा रॉड नेगेटिव चार्ज है तो इस डायरेक्शन में। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड की दोस्तों जो डायरेक्शन है वो यूनिफॉर्म रह रही है। ऑलराइट, तो क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन यूनिफॉर्म है दोस्तों, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन यूनिफॉर्म है दोस्तों, जब मैं इंटीग्रेट करूंगा तो इंटीग्रेशन के लिए मुझे कंपोनेंट्स वगैरह लेने की जरूरत नहीं है। I can treat it like scalar. कहने का मतलब यह है, एक वेक्टर इस डायरेक्शन में अगर ए है और इस डायरेक्शन में एक और वेक्टर अगर मान लीजिए ए है, तो ये एक स्केलर के जैसे इनका मैग्नीट्यूड ऐड हो जा रहा है, राइट। तो इसलिए कंपोनेंट वगैरह लेने की जरूरत नहीं है। तो इंटीग्रेशन ऑफ DE directly मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड दे देगा। यहां पे मुझे ये इंटीग्रेट करना है।
Okay, तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। यहां पे ये जो कॉन्स्टेंट्स हैं इसको आप इंटीग्रल से बाहर ले लीजिए, 1/4 pi epsilon naught integration of dq is what? dq is x square dx दोस्तों, डिवाइडेड बाई x square. अब दोस्तों ये जो लैम्डा है ना, ये यहाँ पे तो x square लिया हुआ है, ये x power 5 भी हो सकता है, स्क्वायर रूट ऑफ x भी हो सकता है, x power 5/2 कुछ भी हो सकता है, लैम्डा इक्वल टू 1 भी हो सकता है। Okay, so whatever it is आपको बस dq में सब्स्टिट्यूट कर देना है। और लकीली यहाँ पर x square x square gone, और जो x है दोस्तों वो a से a plus x इस तरह चेंज हो रही है। ओके, सो आपका जो फॉर्मूला है electric field due to rod at a distance a from one of its ends, वो आएगा इंटीग्रल ऑफ dx आपका x हो जाएगा, a a plus x आपका आएगा दोस्तों x divided by 4 pi epsilon naught. तो दोस्तों यहां पर आप डायमेंशंस वगैरह की टेंशन अगेन बिल्कुल मत लीजिएगा। 1 यहाँ पे मल्टीप्लाइड है, 1 के अंदर ही वो डायमेंशन है, तो dimension have been taken care of. Alright, तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? आपने होपफुली आज बहुत सारी चीजें सीखी होंगी और एक चीज तो डेफिनेटली आपने समझी होगी कि हम calculus से बेवजह डरते रहते हैं और calculus बस एक छोटा सा टूल है। एटलीस्ट हमको जितनी calculus की जरूरत physics में पड़ती है वो तो बहुत ही सिंपल होती है। तो इसी तरह मैं आपके लिए अलग अलग वीडियोस लाके physics को सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूंगा। और नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो में हमने रॉड का केस कंसिडर किया है, नेक्स्ट वीडियो में हम रिंग या डिस्क का केस कंसिडर करेंगे। Alright, thanks for watching the video. This is Dheeraj from Centum Academy. Bye for now.